हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं आपका दोस्त रॉबिन सिंह और दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Aster Wala Plazo कैसे बनाया जाता है। अस्तर वाला जो प्लाजो होता है दोस्तों, बिल्कुल सिंपल तरीके से मैं आपको आज की वीडियो में बताऊंगा। वैसे तो प्लाजो बनाने के बहुत सारे तरीके हैं और अलग-अलग वैरायटी के प्लाजो बनते हैं, लेकिन आज की वीडियो में मैं आपको बिल्कुल simpalplazo, उसकी कटिंग और स्टिचिंग बताऊंगा। तो फ्रेंड्स शुरू करते हैं आज की वीडियो और सीख लेते हैं कुछ नया। तो फ्रेंड्स जैसा कि आप देख सकते हो मेरे पास ये दो कपड़े हैं, एक तो है मेन फैब्रिक और एक है इसका अस्तर। अस्तर हम यूज़ करें कॉटन का। जब भी आप किसी प्रकार के कपड़े को बनाते हो पहले अस्तर को आपको धोना है, धोने के बाद उसे अच्छी तरह से प्रेस कर लेना है, जैसा कि मैंने ऑलरेडी कर लिया है। अब दोस्तों किस प्रकार से प्लाजो की कटिंग होगी, कैसे स्टिचिंग होगी, स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताऊंगा। ये इसका मेन फैब्रिक है जो कि रेयॉन का है। अब दोस्तों इसमें अस्तर की ज़रूरत है, इसलिए हम इसके अंदर अस्तर का यूज़ कर रहे हैं। तो ये देखिए, ये जो अस्तर है मैंने दो मीटर से सवा दो मीटर करीब अस्तर लिया है। इसकी लंबाई के अकॉर्डिंग आप अस्तर ले सकते हो। अगर किसी का ज़्यादा लंबा प्लाजो हो तो उसी हिसाब से आपको ज़्यादा जो है लाइनिंग या फिर कपड़ा लेना पड़ता है। अब दोस्तों सबसे पहले आपको ये बता दूँ इसको बिछाना कैसे। बिल्कुल simpalplazo हम बनाने जा रहे हैं। ये देखिए करना क्या है आपको, ये आप देख सकते हो चार तय में इस कपड़े को मैंने बिछा रखा है, एक, दो, तीन और चार। ये जो किनारे वाले हिस्से हैं ये चारों के चारों आपको रखने हैं अपनी तरफ। ये देखिए जैसे इसको मैंने अपनी तरफ रखा हुआ है। सबसे पहले अच्छी तरह से इसको बिछाने के बाद आपको लगाना है नीचे एक निशान। ये देखिए इस प्रकार से। इस निशान का मतलब होता है कहीं से अगर कपड़ा छोटा बड़ा हो तो उसे आप बराबर कर सकते हो। इसके बाद जितना भी आप नीचे से फोल्ड करना चाहते हो, जैसे कि इसको नीचे से फोल्ड करने के लिए मैं एक ढाई इंच का निशान लगा रहा हूँ। ये देखिए, ये ढाई इंच का मैं नीचे से एक निशान लगाऊंगा। अब बात करते हैं दोस्तों, जब भी कोई प्लाजो बनाना है तो सबसे पहले ज़रूरत पड़ेगी, वो पड़ेगी हमें उसकी मेज़रमेंट की। तो इसकी जो लंबाई है सबसे पहले बताता हूँ मैं आपको क्या है। इसकी जो लंबाई है फ्रेंड्स वो है थर्टी सिक्स, ठीक है। कमर इसकी है चौंतीस, ये हो गई कमर। इसका जो हिप साइज़ है वो है थर्टी एट, अड़तीस इंच। इसका जो थाइज़ है वो है ट्वेंटी फोर और इसका जो बॉटम है वो भी ट्वेंटी फोर है। अब दोस्तों इसी नाप के अकॉर्डिंग हम इसकी करेंगे कटिंग। तो सबसे पहले ज़रूरत पड़ेगी वो पड़ेगी लंबाई की। लंबाई के लिए आपको क्या करना है, ये जो ऊपर मैंने निशान लगाया इस निशान से आपको लेनी है लंबाई। लंबाई इसकी छत्तीस है, ये देखें छत्तीस पे आपको निशान लगाना है, थर्टी सिक्स पर सीधा, ये देखिए इस प्रकार से। क्योंकि दोस्तों बिल्कुल simpalplazo है, लेकिन आज की वीडियो का जो मेन मकसद है वो है आपको बताना कि अस्तर वाला जो प्लाजो होता है कैसे बनाया जाता है। ठीक है दोस्तों, इसको बिल्कुल बराबर कर लेते हैं एकदम, कहीं से छोटा बड़ा नहीं रहना चाहिए। ये निशान लगा दिया मैंने थर्टी सिक्स पर। अब इसके अलावा क्योंकि इसमें पूरे में हमने लगानी है लास्टिक, तो लास्टिक लगाने के लिए ऊपर इसमें कम से कम आपको लेना है दो इंच या फिर ढाई इंच आप निशान लगा सकते हो, वो डिपेंड करता है आपने कितनी चौड़ी इसमें लास्टिक लगानी है। तो दो इंच या फिर ढाई इंच आप इसमें ऊपर लें एक्स्ट्रा।
तो कुल मिला के फ्रेंड्स बात यह है, इसकी जो लंबाई है आपको यहाँ से लेकर यहाँ तक नापनी है। ये होगी इसकी थर्टी सिक्स पूरी की पूरी लंबाई। अब फ्रेंड्स लंबाई हो चुकी है, लंबाई के बाद निकालते हैं इसकी कमर। तो कमर के लिए क्या करना है आपको, आपको इस किनारे से ये देखिए, ये जो किनारे वाला हिस्सा होता है, इस किनारे को आपको निकाल देना है। क्योंकि जो किनारी होती है फ्रेंड्स, किनारी बनता है खिंचाव का कारण। तो सबसे पहले किनारे वाले जो हिस्से को आप कटिंग कर लें इस प्रकार, ये देखिए, क्योंकि किनारी बनता है खिंचाव का कारण, इसलिए हमने किनारी हटा दी है। अब फ्रेंड्स इसकी जो कमर है, कमर है चौंतीस, तो चौंतीस का आधा होता है सत्रह और सत्रह का आधा होता है साढ़े आठ। साढ़े आठ इंच पर आपको एक निशान लगाना है। ये तो होगी इसकी फिक्स कमर, क्योंकि इसके अंदर पूरे में हमने लगानी है लास्टिक, और लास्टिक लगाने के लिए दोस्तों एक्स्ट्रा कपड़ा चाहिए होता है और उससे हमारी लूजिंग भी बन जाती है। तो लास्टिक के लिए जो टोटल एक्स्ट्रा कपड़ा लेंगे वो लेंगे हम चार इंच। ये देखिए, ये देखिए, तो कुल मिला के यहाँ से हो गई है साढ़े बारह इंच। कमर निकाल ली है, सिंपल फार्मूला है, जो भी कमर होती है कमर से आपको चार इंच एक्स्ट्रा लेना है। कमर के बाद दोस्तों बात आती है इसकी हिप साइज़ की, वो है अड़तीस, और हिप साइज़ के अकॉर्डिंग ही जो है इसका क्रोच एरिया निकलता है। तो सिंपल सा फार्मूला है, जितना भी किसी का हिप साइज होता है उसका आपको करना है एक चौथाई। जैसे अड़तीस है, अड़तीस का आधा बनता है उन्नीस और उन्नीस का आधा बनता है साढ़े नौ। तो आपको ये देखिए जो लंबाई वाला निशान नीचे वाला, यहाँ से लेना है साढ़े नौ, ठीक है, और इसके अलावा इसमें दो इंच आपको और ऐड करना है। ये देखिए, तो कुल मिला के इसका आसन कितना बनेगा, आसन बनेगा इसका ये देखिए लगभग बारह इंच के करीब। ये देखिए, तो जो भी इसका ये आसन बन रहा है वहाँ पर आपको सीधी स्ट्रेट लाइन खींच लेनी है। तो सिंपल सा फार्मूला है, जो भी हिप साइज़ है, हिप साइज़ का एक चौथाई करने के बाद उसमें आपको दो इंच प्लस करना है, वही इसका जो है क्रोच एरिया या फिर आसन बनता है। तो दोस्तों हिप्स का भी हो गया। अब बात करते हैं इसकी थाइज़ की। थाइज़ इसकी ट्वेंटी फोर यानी चौबीस, तो चौबीस इंच इसकी थाइज़ है। उसके लिए आपको क्या करना है, ये देखिए यहाँ से आपको नापना है। ये देखिए आधा इंच इसमें इधर से चला जाएगा मार्जिन में, ठीक है, और आधा इंच निकालने के बाद ये देखिए चौबीस इंच इधर आ रहा है, ठीक है, और आधा इंच इधर सिलाई में आएगा, क्योंकि दोस्तों बिल्कुल simpalplazo है, चारों तरफ से इसमें बराबर सिलाई आएगी। बिल्कुल easy way में मैं आपको बता रहा हूँ। तो कुल मिला के आप ऐसा भी कर सकते हो, जैसे यहाँ से नाप लिए चौबीस, ठीक है, और इसके अलावा एक इंच इसमें एक्स्ट्रा ले लें आप, क्योंकि आधा आधा इंच दोनों तरफ मार्जिन में चला जाएगा, ठीक है। तो कुल मिला के कितना लिया है मैंने यहाँ से, वो लिया है मैंने यहाँ तेरह इंच। ये देखिए इसी प्रकार से आपको जो इसका बॉटम है, बॉटम भी आप नाप लें। ये देखिए बॉटम भी इसका चौबीस है तो बारह इंच, और आधा आधा इंच दोनों तरफ मार्जिन में चला जाएगा तो एक इंच आप एक्स्ट्रा ले सकते हो। तो इस प्रकार से दोस्तों अब ये जो निशान है जो तेरह इंच वाला है, इनको आपस में इस प्रकार से शेप पट्टी की मदद से आपको मिलाना है। ये देखें बिल्कुल सिंपल वे में इधर से आपको इसमें शेप देनी है। अब बात करते हैं फ्रेंड्स, इसका जो चीज़ होती है वो होती है यहाँ से जो गोलाई दी जाती है वो कैसे दी जाती है। बिल्कुल सिंपल तरीका है, जो आपने ये स्ट्रेट लाइन खींची है यहाँ से अंदर की तरफ आपको डेढ़ इंच पे एक निशान लगाना है और इस डेढ़ इंच वाले निशान पर आपको इससे मिलाना है आपस में इस प्रकार से, ठीक है। और यहाँ से आपको देनी है गोलाई।
बस दोस्तों अब ये जो मैंने मार्क कर रहे हैं बिल्कुल सिंपल वे में अस्तर की जो है अब मैं कटिंग करूँगा बिल्कुल सिंपल तरीके से। कैसे ये देखें तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो बिल्कुल सिंपल तरीके से चारों के चारों जो पल्ले हैं मैंने प्लाजो के काट लिए हैं। अब सेम इसी तरीके से आपको ये जो उसका मेन फैब्रिक है इसके ऊपर इन चारों पल्लों को रख लेना है, ऐसी प्रकार से इसको बिछाना है और बिछाने के बाद इसके ऊपर रखते हुए आपको इस प्रकार से इसकी कटिंग कर देनी है। फ्रेंड्स ये देखिए चारों के चारों पल्ले हैं जो मैंने इस मेन फैब्रिक पर रख लिए हैं और आपको उसी प्रकार से कटिंग करनी है जैसे इसकी हमने कटिंग करी थी। ये देखिए पहले किनारे वाला हिस्सा है जो चारों, इनको मैं कटिंग करूँगा, उसके बाद सेम टू सेम इसकी मैं कटिंग कर दूंगा। तो फ्रेंड्स देखिए प्लाजो की कटिंग हो चुकी है। अगर आप इसमें चाहें तो म्यानी भी लगा सकते हो और मेरा आपको यही सुझाव रहेगा कि प्लाजो में आप म्यानी ज़रूर लगाएं, क्योंकि दोस्तों इससे बिल्कुल भी आसन में खिंचाव नहीं आता। और म्यानी के लिए देखिए बिल्कुल सिंपल सा फार्मूला है। ये देखिए दो अस्तर के कपड़े हैं, इनको आपने इस प्रकार से पकड़ना है डबल, और ये देखिए किस प्रकार से आपको म्यानी काटनी है। ये देखिए बहुत आसान तरीके से आप म्यानी काट सकते हो, इसका कोई ज़्यादा बड़ा गणित वाली बात नहीं है इसके अंदर। यहाँ से चौड़ाई आपको ज़्यादा रखनी है, इधर से आपको इसकी कॉर्नर बनाने हैं। अब सेम इसी प्रकार से ये देखिए इसकी आप म्यानी की कटिंग कर सकते हो। तो फ्रेंड्स प्लाजो की कटिंग हो चुकी है, आप देख सकते हो ये मैंने म्यानी काटी थी, तो म्यानी को रखते हैं पहले साइड में। अब मैं आपको बताता हूँ कैसे स्टिचिंग करनी है। सिंपल फार्मूला दोस्तों बिल्कुल। ये देखिए चार जो पल्ले हैं ये ये तो इसके अस्तर के हैं और जो चार पल्ले हैं इसके, ये इसका मेन फैब्रिक है। कुल मिला के हमारे पास आठ ये हैं पीस, लेकिन आठ पीस को पहले हम करेंगे कन्वर्ट चार में। तो कैसे करना है कन्वर्ट, आपको ये देखिए एक एक पल्ले को इसके ऊपर रखना है और बहुत आसान तरीके से इसको आपस में अटैच कर लेना है। ये देखिए एक पल्ले को उठाया अस्तर वाले को और एक पल्ले को उठाया हमने इस वाले को, ये देखिए। और जिस प्रकार से हम अस्तर अटैच करते हैं ब्लाउज़ को जोड़ते हुए या फिर सूट बनाते हैं, यहाँ से आपको सिलाई स्टार्ट करनी है और इसके साथ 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 आपको सिलाई को लगाते जाना है और बहुत आसान तरीके से ये बिल्कुल इसके साथ अटैच हो जाएगा। बस अटैच करते समय आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि जैसे ये वाला जो पल्ला है इसका जो मुंह आपको उस तरफ रखना है, ये देखिए, क्योंकि एक तरफ ना हो जाए मुंह, उस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा। ये देखिए अब दूसरा वाला जो पार्ट है ये वाला, इसका जो मुंह है आपको इस तरफ रखना है। क्रोच एरिया का बहुत बड़ा एक इसमें ध्यान रखना पड़ता है, अगर आपने ये गलत जोड़ दिया तो फिर आपकी सारी मेहनत पानी में चली जाएगी। ये देखें इस प्रकार से आपको इसे अटैच करना है और आठ पल्लों को हमने कन्वर्ट करना है चार में, बहुत आसानी से। ये देखिए इस प्रकार से जोड़ना है। दोस्तों सिलाई लगा के मैं आपको दिखाता हूँ। फ्रेंड्स ये देखिए अस्तर को इस प्रकार से अटैच कर रहा हूँ मैं, मशीन से ही मैं इसमें कच्ची सिलाई लगा रहा हूँ। दोनों के दोनों जो पार्ट्स हैं इस प्रकार से आपको अटैच करने हैं। ये देखिए कुल मिला के ये जो आठ हैं, आठ के हमारे पास रह जाएंगे चार पीस, और फिर चार पीस जो है उसको किस प्रकार से अटैच करना है वो भी मैं आपको बताऊंगा। ये इस प्रकार से जैसे पहले इसको अटैच कर लें और पूरी सिलाई लगाने के बाद फ्रेंड्स इसमें फिर म्यानी हम लगाएंगे, वो भी मैं आपको बताऊंगा। पहले इनको अटैच कर लेते हैं।
फ्रेंड्स नीचे आप देख सकते हो मोरी वाली जगह यहाँ पर मैंने सिलाई नहीं लगाई है, यहाँ पर सिलाई लगाने की कोई ज़रूरत भी नहीं होती। अब देखिए इधर से सिलाई मैंने लगा दी है, अब इसी प्रकार से दूसरी तरफ से आपको लगानी। तो फ्रेंड्स ये देखिए इस प्रकार से एक पार्ट को मैंने अटैच कर लिया है, आप देख सकते हो अस्तर बहुत आसानी से इसके साथ अटैच हो चुका है। अब इसी प्रकार से आपको बाकी के जो तीनों पार्ट है उनको भी अटैच कर लेना है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो चारों के चार जो पार्ट्स हैं इनको मैंने इस प्रकार से अटैच कर लिया है और बहुत आसानी से सारे के सारे मैंने जोड़ लिए हैं। मेरे पास थे टोटल ये आठ, अब रह गए हैं चार। अब दोस्तों बिल्कुल नॉर्मल प्लाजो की तरह इसकी स्टिचिंग हो जाएगी, आपको करना कुछ नहीं है। ये देखिए दो पार्ट्स उठा लें, जैसे कि ये है दो पार्ट्स है ना। सबसे पहले आपको क्या करना है, हमने अस्तर तो अटैच कर ही लिया है। अब इसमें इसको पकड़ के यहाँ से बिल्कुल सीधी आपको एक सीधी स्ट्रेट लाइन खींचनी है और ये दोनों के दोनों जो सिलाई इस प्रकार से लग जाएगी। दोस्तों इसी प्रकार से आपको ये सिलाई लगानी है और सेम इसी प्रकार से ये देखिए दो पार्ट्स ये वाले हैं, इन पे भी आपको पकड़ के सीधी एक सिलाई लगानी है। दोस्तों ये सिलाई लगा के मैं आपको दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो इस प्रकार से मैंने इसमें सिलाई लगा ली है। ये देखिए मैं आपको दिखाता हूँ दोनों ही पार्ट में बिल्कुल सिंपल वे में आपको इस प्रकार से सीधी सिलाई लगानी है। सिलाई लगाने के बाद इसका जो लुक है कुछ इस प्रकार से आएगा। तो कुल मिला के मैंने काटे थे आठ पीस, चार अस्तर के, चार मैन के। उसके बाद इनको बनाया मैंने चार पीस। अब चार के बाद हो चुके हैं टोटल दो, ये देखिए एक ये और एक ये। अब कुल मिला के दो का भी हमने एक करना है, तो यानी कि पूरा कंप्लीट प्लाजो बनेगा किस प्रकार से फ्रेंड्स। अब इसका जो मेन काम है वो है इसमें म्यानी। ये देखिए म्यानी में जो मैंने काटी थी, म्यानी को भी इस प्रकार से मैंने अटैच कर लिया अस्तर के साथ। अब आपको क्या करना है, कोई सा भी एक पार्ट उठा सकते हो आप, चाहे ये वाला चाहे ये वाला। आपको क्या करना है, ये देखिए ये जो म्यानी है, म्यानी को आपने इस प्रकार से यहाँ से स्टार्ट करना है, ठीक है। यहाँ से स्टार्ट करनी है सिलाई और इस प्रकार से लाते हुए ये सिलाई आपको इस प्रकार से यूँ लगा देनी है, तो ये म्यानी इसके साथ अटैच हो जाएगी। सेम इसी प्रकार से इस म्यानी को ये देखिए दूसरी वाली को आपको यहाँ से इस प्रकार से सिलाई लगानी है और ये म्यानी आपकी इस प्रकार से अटैच हो जाएगी। दोस्तों म्यानी लगाने के बाद फिर नेक्स्ट प्रोसीजर मैं आपको बताता हूँ। फ्रेंड्स दोनों तरफ मैंने म्यानी लगा ली है। म्यानी लगाने के बाद अब देखिए अब ये जो दूसरा वाला पार्ट है अब इसको रखना है इसके ऊपर इस प्रकार से, ये देखिए, ठीक है। अब आपको ये जो म्यानी एक तरफ से अटैच है दूसरी तरफ से अपने आप ही अटैच हो जाएगी, क्योंकि इसको जो सिलाई हमने इस प्रकार से लगानी है। देखिए यहाँ से सिलाई सिलाई शुरू करेंगे और सिलाई को पूरा यहाँ तक हम लेके जाएंगे। सेम इसी प्रकार से आपको इधर से भी एक सिलाई लगानी है, ये देखिए। और सिलाई लगाने के बाद दोस्तों फिर इसका मैं आपको नेक्स्ट प्रोसीजर बताता हूँ। फ्रेंड्स ये देखिए इधर से भी मैंने सिलाई लगा ली है और इधर से भी मैंने सिलाई लगा ली है। सिलाई लगाने के बाद दोस्तों इसको मैं थोड़ा सा आपको खोल के दिखाता हूँ। इसका जो लुक है कुछ इस प्रकार से आएगा। ये देखिए म्यानी हमारी लग चुकी है दोनों पार्ट्स में। अब लेकिन दोस्तों एक चीज़ ध्यान रखनी है आपको, एक तरफ से तो सिलाई आपको पूरी लगानी है और एक तरफ से आपको इसमें इतनी जगह छोड़नी है, सिलाई कंप्लीट नहीं लगानी, क्योंकि दोस्तों इस जगह हम इसको फोल्ड करके इसको इस प्रकार दो इंच हमने एक्स्ट्रा लिया था इसको फोल्ड करेंगे और इसमें आप चाहें लास्ट या फिर नाड़ा डाल सकते हो। दोस्तों यहाँ पे पहले इसको हम जैसे सलवार का नाड़ा बनाते हैं उसमें एक जगह बनती है, वो जगह बना लेंगे सिलाई लगाकर, उसके बाद नेफा फोल्ड करेंगे। नेफा फोल्ड करने के बाद फ्रेंड्स इसका जो नेक्स्ट काम होगा ये देखिए, बिल्कुल आसान है, आपको नीचे से ये जो निशान दिख रहा है इसको इस प्रकार से पकड़ते हुए इतना फोल्ड करना है दो इंच। बिल्कुल इजी काम है ये, ऐसे बिल्कुल आसानी से आपको ये सिलाई लगानी है। और ये सिलाई लगाने के बाद जब आप इसमें सिलाई लगा लोगे, उसके बाद जो लास्ट काम होगा फ्रेंड्स इसका, वो होगा इसके अंदर ये वाला। मान लीजिए आपने इधर सिलाई लगा ली है, क्योंकि बिल्कुल नॉर्मल प्लाजो की तरह ही बनता है। ये देखिए, मान लीजिए आपने यहाँ पर सिलाई लगा ली इस प्रकार से दोनों तरफ से, और सिलाई लगाने के बाद आपको यहाँ से पकड़ना है और सीधा इसको इस प्रकार से पकड़ते हुए जैसे नॉर्मल प्लाजो हम सिलते हैं उसी प्रकार से सिल जाएगा। तो दोस्तों अब इसका जो सारा ये प्रोसीजर है बिल्कुल नॉर्मल ही प्लाजो की तरह होता है, वो मैं आपको करके दिखाता हूँ, फिर इसके बाद मैं आपको इसका एक फाइनल लुक में दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स लगभग आप देख सकते हो पूरा का पूरा प्लाजो मैंने सिल लिया है, बिल्कुल नॉर्मल प्लाजो की तरह ही बनता है। इसको एक बार सीधा करके मैं थोड़ा सा आपको लुक दिखाता हूँ। अब इसके अंदर इंटरलॉक का काम रह गया है, इंटरलॉक के साथ साथ इसकी प्रेस रह गई है। अब फ्रेंड्स इसके अंदर ये देखिए जो जगह मैंने छोड़ी थी, इसमें आप चाहे नाड़ा डाल सकते हो, नाड़ा नहीं तो आप लास्टिक भी डाल सकते हो। लास्टिक किस प्रकार से डाली जाती है इस सब्जेक्ट पर भी मैंने एक वीडियो बना रखी है, आप उस वीडियो को देख सकते हो। लेकिन फिर भी मैं आपको एक शॉर्टकट में बता देता हूँ कि ये देखिए जो लास्टिक होती है, जितनी भी कमर होती है, कमर दोस्तों इसकी चौंतीस है, तो चौंतीस में से आपको तीन इंच कम करना है, वो बनता है थर्टी वन यानी इकतीस इंच। तो आपको इकतीस इंच की लास्टिक को लेना है। ये देखिए इस प्रकार से इकतीस इंच देखें कहाँ पर आ रहा है, ये आ रहा है इकतीस इंच। इकतीस इंच पे आपको लास्टिक को काटना है इस प्रकार से, और बहुत आसान तरीके से ये देखिए सेफ्टी पिन आपको लेनी है और सेफ्टी पिन की मदद से आपको इस लास्टिक को ये देखिए एक छोर से डालना है, दूसरे छोर से निकाल लेना है। तो फ्रेंड्स देखिए लास्टिक को इस प्रकार से आप एक छोर से दूसरे छोर से निकाल सकते हो। उसके बाद इस लास्टिक को आपने बिल्कुल आसान तरीके से इस प्रकार से पकड़ना है और यहाँ पर लगानी है सिलाई। सिलाई लगाने के बाद दोस्तों लास्टिक जो है इसके अंदर की तरफ चली जाएगी और उसके बाद ये जो सिलाई जब लग जाएगी तो लास्टिक एकदम से आपके इस प्रकार से एडजस्ट हो जाएगी। तो दोस्तों सिलाई लगाने के बाद ये जो प्लाजो होगा आपका कंप्लीट हो जाएगा और इसमें सिर्फ रह जाएगी इंटरलॉक और प्रेस। दोस्तों इस प्रकार से बहुत आसान तरीके से आप Aster Wala Plazo बना सकते हो। और दोस्तों अगर आपको ये हमारी आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें। Thank you very much.